हेलो स्टूडेंट्स, इसके पहले वाले वीडियो आप लोग को समझ में आया था, रियलाइजेशन अकाउंट बनाए थे, उसमें dissolution में समस्या बस रियलाइजेशन अकाउंट का ही केवल होता है। रियलाइजेशन अकाउंट आपको कंट्रोल में आ गया तो समझिए कि partners capital account, cash account अपने आप बन जाता है। तो इसके पहले वाले वीडियो में रियलाइजेशन अकाउंट बना के बताए थे, क्वेश्चन सॉल्व करके। कहीं भी दिक्कत हो आप लोग कमेंट में जरूर मेंशन करना। चलते हैं एक रियलाइजेशन का और एक अकाउंट बना, क्वेश्चन बनाते हैं आपको, देखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में जो जाएगा realisation account, partners capital account, cash bank account, उसके बाद सारा ऑब्जेक्टिव का वीडियो जाएगा, देखिएगा। आपको एक बैलेंस शीट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, एक बैलेंस शीट आपका दिया हुआ है, लायबिलिटी साइड दिया हुआ है sundry creditors twelve thousand, Anil loan दिया हुआ है सिक्सटीन थाउजेंड, कैपिटल दिया हुआ है अनिल का फोर्टी थाउजेंड, सुनील कैपिटल दिया है ट्वेंटी थाउजेंड। अब एसेट साइड देखिए क्या दिया हुआ है, cash, sundry debtors, stock, plant, fixtures, goodwill. अब एडिशनल इंफॉर्मेशन देखिए क्या दिया हुआ है, the partner share profit और loss in proportion to their capital. Question में लिखा हुआ है कि पार्टनर जो है अपना प्रॉफिट और लॉस को कैसे शेयर करता है, in their proportion of capital, means capital के रेशियो में प्रॉफिट और लॉस को ये लोग शेयर करता है, मींस बांटता है। आगे देखिएगा, the sundry debtors realise rupees eighty four hundred. Sundry debtors से कितना आया है, एट्टी फोर। देखिए क्वेश्चन भी आप लोग देखते रहो और एक क्वेश्चन आप लोग कॉपी में नोट कर लेना। Stock thirty six six thousand, plant and fixtures twenty percent less than book value. क्या लिखा है कि प्लांट और फिक्चर है twenty percent less than book value. आगे देखिएगा, and goodwill rupees twelve thousand. Goodwill से कितना आया है, बारह हजार रुपया। आगे देखिए, the sundry creditors paid off at discount of five percent. Sundry creditor को कितना डिस्काउंट पर पेमेंट हुआ है, five percent. The cost of dissolution amounted to rupees twelve hundred. अब कॉस्ट ऑफ dissolution किसे कहेंगे, याद रखना, बिजनेस को बंद करने में जो एक्सपेंस हुआ, बिजनेस को बंद करने में जो आपका खर्च हुआ, इसी को क्या कहते हैं, dissolution एक्सपेंस कहते हैं। कोई दिक्कत? चलते हैं आगे। Prepare realisation account on dissolution of the firm. आपको क्या निकालना है, realisation account on the dissolution of the firm. अब चलते हैं रियलाइजेशन अकाउंट बनाते हैं, देखिएगा थोड़ा रियलाइजेशन अकाउंट, देखिएगा रियलाइजेशन अकाउंट आपका बना है। सबसे पहले इधर लिखेंगे पर्टिकुलर, पर्टिकुलर्स, इधर भी क्या होगा, पर्टिकुलर अमाउंट कॉलम है, और इस साइड आपका क्या है, क्रेडिट है। इस साइड क्या होता है, डेबिट। और आपको हम पहले भी बताए हैं, जिसको जर्नल एंट्री याद है उसको तो कहीं दिक्कत नहीं होगा, जिसको भी जर्नल एंट्री याद है उसको कहीं दिक्कत नहीं होगा। लेकिन यदि आपको जर्नल एंट्री नहीं याद है तो याद रखना, बताएँ कि सारे एसेट को डेबिट करेंगे और लायबिलिटी को किधर करेंगे, क्रेडिट। लेकिन सारे एसेट में किसको छोड़कर, कैश, बैंक, लॉस को छोड़कर। अब देखिए सारे एसेट को हम डेबिट करें, देखिए दिया क्या है, सन्ड्री डेटर, पहले इधर जाके लिख देंगे सन्ड्री डेटर। देखिए सन्ड्री डेटर्स कितना रुपया आपको दिया है, टेन थाउजेंड। उसके नीचे देखिए स्टॉक, कितना स्टॉक लिखा हुआ है, फोर्टी थाउजेंड। आगे देखिएगा प्लांट, प्लांट कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी थाउजेंड। आगे देखिएगा फिक्चर्स, फिक्चर्स कितना दिया हुआ है, एट थाउजेंड। गुडविल, गुडविल कितना दिया हुआ है, एट थाउजेंड। देखिए हमने सारे एसेट को डेबिट कर दिया, बस कैश को छोड़कर। कैश कभी भी रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं होता है। अब चलिए लायबिलिटी, बताए ना कि सारे लायबिलिटी को क्रेडिट करेंगे, आप तो जान ही रहे हैं लायबिलिटी का ट्रांसफर करने के क्या एंट्री होता है, रियल। आप तो पहले भी देखिए सेकंड नंबर एंट्री बताए होंगे, liability account debit to realisation account. तो जितना भी लायबिलिटी है सब का सब जाके किधर करेंगे, क्रेडिट करेंगे। देखिएगा लायबिलिटी आपको एक दिया हुआ है, सन्ड्री क्रेडिट है, कितना रुपए से है, ट्वेल्व थाउजेंड। अब चलते हैं एडिशनल इंफॉर्मेशन पढ़ो। सन्ड्री, अब देखिए एसेट रियलाइज कितना हो रहा है, sundry asset realise rupee eighty four hundred. Sundry asset से कितना है, चौरासी सौ। तो बताया ना सारे एसेट को इधर लिखेंगे और जब इसको बेचेंगे तो किस साइड, क्रेडिट साइड। चलते हैं इधर लिखते हैं कैश अकाउंट। याद रखना बैलेंस शीट में कैश रहे तो कैश लिखेंगे, बैंक रहे तो बैंक लिखेंगे। देखिएगा डेटर, डेटर से कितना रियलाइज हुआ है, एट्टी फोर हंड्रेड। आगे देखिएगा स्टॉक, स्टॉक से कितना आया? 36। आगे देखिएगा, plant and fixtures realise 20% less than book value. क्या बोला है कि जो प्लांट और फिक्चर है 20% कम रियलाइज हुआ। तो देखिए यहाँ पर प्लांट, प्लांट कितने का है? 20,000। इसमें से बोला है कि 20% कम रियलाइज हुआ। आप तो जान ही रहे हैं, जो प्लांट दिया है कितने का दिया हुआ है? 20,000। प्लांट कितने का दिया है? 20,000। 20% कम रियलाइज हुआ तो इसमें से 20% क्या कर देंगे? माइनस। तो इसका 20% कितना होगा? 4,000। इसमें से माइनस कर दो 60,000। 16,000। प्लांट से कितना रियलाइज हुआ? 16,000। 16,000 रुपया प्लांट से आया है। देखो प्लांट से कितना आया है? 16,000 रुपया। अब आगे देखो फिक्चर से भी 20% लेस, तो यहां पर लिखते हैं फिक्चर समझने के लिए। देखो फिक्चर्स कितने का है आपका? 8,000। इसका भी 20% लेस, इसका 20% लेस करेंगे तो कितना आएगा? 1,600। माइनस किए तो कितना आ गया? 6,400। आप देखिएगा यहाँ फिक्चर से कितना आया, देखिए फिक्चर से कितना आया है? 6,400। कोई दिक्कत नहीं। अब आगे चलते हैं हम लोग गुडविल की ओर। अब देखिए goodwill is rupees 12,000। Goodwill से आपका कितना आया है? 12,000 आपका आया है। किससे? गुडविल से आपका आया है। देखिएगा गुडविल से आपका जो आया है 12,000 आया है। अब तो हो गया। अब इसको सबको टोटल ऐड कर देते हैं। तो जैसे यदि हम लोग टोटल ऐड करेंगे तो कितने से आ जाएगा? 78,800। हमने सारे एसेट को जोड़ दिया, ऐड कर दिया। अब आगे देखिएगा क्रेडिटर्स वर पेड, देखिए आगे देखिएगा the creditors were paid off at discount of 5%। बोला कि जो क्रेडिटर जो है कितने परसेंट डिस्काउंट पर पेमेंट हो रहा है? 5%। तो आप तो जान ही रहे क्रेडिटर कितने का है? 12,000 का। 5% डिस्काउंट पर पेमेंट हुआ तो इसका 5% निकालेंगे तो कितने से आएगा? 600। और इसमें से 600 के क्या करेंगे? माइनस। It means creditor को कितना पेमेंट हो रहा है? 11,600। अब इस साइड जाके लिख देंगे टू कैश अकाउंट, क्रेडिटर को कितना पेमेंट हुआ है? 11,600। अब आगे पढ़ो क्या है, Cost of dissolution amounted to rupee twelve hundred. Business को बंद होने के कितना खर्च लग गया? ट्वेल्व हंड्रेड। देखिए बारह सौ रुपया कॉस्ट ऑफ dissolution है, बिजनेस को बंद करने में बारह सौ रुपया लग गया। तो जानते हैं ना, रियलाइजेशन अकाउंट नॉमिनल अकाउंट होता है, जितना भी एक्सपेंस होगा सब के सब इस अकाउंट में जाकर हम लोग डेबिट करेंगे। तो देखिए इधर जाके लिखेंगे कैश अकाउंट, एक्सपेंस कितना रुपए से? बारह सौ। अब तक कुछ नहीं है, अब दोनों साइड ऐड करेंगे। तो देखिए अब दोनों साइड हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। इधर ऐड कीजिए, सारे यदि डेबिट साइड को ऐड करते हैं, अब इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, इसको मैं हटा रहा हूं यहां से इसको। अब देखिएगा सारे यदि हम लोग डेबिट साइड को क्या करते हैं, ऐड करते हैं, तो कितने से आएगा, सबको ऐड करो। जैसे ऐड करेंगे तो डेबिट साइड आएगा अंठानवे हजार छः सौ। यदि सारे डेबिट साइड को ऐड करेंगे तो कितने से आएगा, अंठानवे हजार छः सौ। यदि हम लोग इसको भी क्या करेंगे, यदि ऐड कर देते हैं तो आपको कितने से आ जाएगा, नब्बे हजार आठ सौ। यदि क्रेडिट साइड यदि हम लोग ऐड करेंगे तो कितने से आएगा, नब्बे हजार आठ सौ। अब इसमें से इसको माइनस करो, माइनस यदि करते हैं तो कितने से आपको आ जाएगा, सेवेंटी एट हंड्रेड। यदि इसमें से हम लोग माइनस कर देते हैं तो माइनस जैसे करेंगे तो कितने से आ जाएगा आपका, सेवेंटी एट हंड्रेड। अब आपको दो पार्टनर है, इस क्वेश्चन में दो पार्टनर है, कौन कौन देखिएगा, एक अनिल और दूसरा सुनील। इस क्वेश्चन में दो पार्टनर है, कौन कौन, अनिल और सुनील। इस क्वेश्चन में बोला है कि ये जो आपका प्रॉफिट या लॉस हुआ इसको किस रेशियो में बांटेंगे। एक चीज और याद रखना, जब बताए हैं आप लोग को बहुत बार, जब डेबिट वाला अधिक हो जाए तो लॉस और क्रेडिट वाला अधिक हो जाए तो देखिए प्रॉफिट। तो देखो डेबिट वाला अधिक है, डेबिट अधिक होगा तो प्रॉफिट और क्रेडिट अधिक होगा तो देखिए सॉरी, डेबिट अधिक यदि हुआ तो लॉस और क्रेडिट अधिक हुआ तो प्रॉफिट। तो देखो यहाँ पर डेबिट अधिक है, it means इतने का क्या है, प्रॉफिट, लॉस हुआ है। और इसको किस रेशियो में बांटेंगे, कैपिटल रेशियो में, क्योंकि क्वेश्चन में क्लियर बोला है कि जो भी आपका प्रॉफिट या लॉस होगा उसको किस रेशियो में बांटा जाएगा, कैपिटल रेशियो में। तो देखो अनिल का कैपिटल दिया है चालीस हजार, आप लोग भी क्वेश्चन देखते रहो बोर्ड पर, और सुनील का जो क्वेश्चन दिया है बीस हजार। तो कैपिटल रेशियो निकालते हैं, तो आप तो जान ही रहे हैं, ये दोनों का कैपिटल रेशियो यदि निकालते हैं, कैपिटल रेशियो, तो देखिए अनिल का कितना है कैपिटल चालीस हजार, अनिल का कैपिटल है चालीस हजार, सुनील का कितना है बीस हजार। इसका रेशियो निकालेंगे तो कितना आएगा, two is to one, two is to one आ गया। अब ये दोनों का क्या करेंगे हम लोग, डिवाइड कर देंगे। तो देखिएगा अनिल का, तो अनिल का कितना आएगा, इसको डिवाइड करो सेवेंटी एट इंटू क्या कहेंगे, टू बाई थ्री। इसको कट करेंगे तो कितने से आ जाएगा, फिफ्टी टू, कोई दिक्कत नहीं ना। इसी तरह से अनिल का, ये तो आपका अनिल का हो गया। उसके बाद सुनील का, चलो Sunil twenty eight hundred divided by क्या कहेंगे, वन बाई थ्री। सुनील का कितने से आपको आ गया, छब्बीस सौ। अब तो जान ही रहे कि बैलेंसिंग फिगर किधर लिखते हैं, जिधर कम हो। तो बताओ कम किधर है, देखिए कम किस साइड है, इधर है। बैलेंसिंग फिगर हमेशा किधर जाता है, जिधर कम हो। इधर जाके लिखेंगे partners, partners capital, partners capital. देखिए अनिल, देखिए इधर जाके लिखेंगे पार्टनर्स कैपिटल। देखिए अनिल का कितना आया है, फिफ्टी टू, फिफ्टी टू हंड्रेड। सुनील का कितना आया है, देखिए सुनील का आया है छब्बीस सौ। अब दोनों को ऐड करेंगे तो कितने से आ जाएगा, सेवेंटी एट। देखिए आपका रियलाइजेशन अकाउंट क्या हो गया, बन गया। अब इसको टोटल कर देंगे, टोटल किए हैं तो देखिए कितने से आया है, अंठानवे हजार छः सौ। इसमें भी टोटल करेंगे तो कितने से आएगा, अंठानवे हजार छः सौ। देखिए आपका रियलाइजेशन अकाउंट बन गया। कहीं भी दिक्कत हो कमेंट में आप लोग जरूर देखना, या नंबर दिया हुआ है नंबर पर कॉल करके आप लोग पूछना, और चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब करना। जो अगला जो वीडियो में जाएगा उसमें लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा जिसमें रियलाइजेशन अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, कैश या बैंक सब रहेगा। उसके बाद सारा ऑब्जेक्टिव जाएगा। वो ऑब्जेक्टिव जो होगा ना, सी ए, सी एस, आपका कंपनी सेक्रेटरी, सभी जगह वो आपको काम आएगा। इवन बिहार बोर्ड में भी आपको काम आएगा। ठीक, बहुत अच्छा। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। कहीं दिक्कत हो कमेंट में मेंशन कीजिएगा।